हजारों साल पहले एक योगी थे जिनका नाम था सुनीरा हम मानते हैं कि सुनीरा सब्त रिशियों के ठीक बात की पिढ़ी के थे वो उन पहाडों में रहे और कारिकिया जो अभी नेपाल में है और उन्हों ने एक असंभव प्रोजेक्ट अपने हाथ में लिया था सुनीरा ने देखा कि मानव जेतना का विकास हो सकता है अगर आप एक परफेक्ट इनसान तयार करें जो हर तरह के लोगों को ये प्रदान कर सके एक तरह से वो शिव की परंपरा से आए थे कहीं न कहीं उनका सपना था कि शिव की तरह एक दूसरा प्राणी बनाए वो एक बार फिर से एक जीते जाकते शिव बनाना चाहते थे दुनिया के लिए एक परफेक्ट गुरू जो जब पूरी तरह बहु आयामी हों, सिर्फ इस तरह की शिक्षा या उस तरह की शिक्षा न दें जैसे शिव ने पूरी मानव चेतना और मानव शरीर की हर संभव रूप में खोज की थी वो वैसा जीवित प्राणी बनाना चाहते थे तो उन्होंने एक उर्जा शरीर बनाना शुरू किया, उस तरह का और फिर उन्हें लगा कि वो उसके उपर एक भौतिक शरीर बना सकते हैं और उसे दुनिया में छोड़ सकते हैं कुछ सौ या हजार साल के जीवन काल के लिए ताकि वो सारी दुनिया को रूपांतरित कर दें जब तक उनका समय पूरा हो तो उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर दिया और हाँ, वो इसे पूरा किये बिना ही मर गए तो यहां और वहाँ, इन 15,000 सालों में कई महत्वा कान्शी योगियों ने उसी प्रोजेक्ट को उठाया जिसे सुनिरा ने छोड़ा था और फिर से एक परफेक्ट गुरू के उर्जा शरीर को बनाने की कोशिश की जो मानव चेतना को रूपांतरित कर सके उन्होंने उसे मैत्रे नाम दिया मैत्रे का अर्थ है मित्र मानव जाती का सच्चा मित्र जो आकर मानव था को बदल दे एक विश्व गुरू पीढ़ी दर पीढ़ी कई योगियों ने दुबारा सुनीरा के उसी अधूरे प्रोजेक्ट को पूरा करने की कोशिश की ये हमेशा योगिक परमपरा का हिस्सा रहा है लेकिन पिछली सदी में ये सतह पर आ गया ये समाच के सामने आया क्योंकि थियोसोफिस्ट ने उस पर काम किया था एनी बेसंट लेट बीटर और मैडम जो भी उनका नाम थार मैं बोलना ही पाऊंगा ब्लावत्सकी उन तीनों ने इस पर काम शुरू किया उन्होंने कहा हम इसे पूरा करेंगे उन्होंने तंद्र विद्या के ज्ञान को बड़ी मात्रा में इकठा किया शायद पिछले कुछ सौ सालों में पहली बार और निश्चित रूप से पहली बार पारंपरिक तरीके से नहीं बलकि आधोनिक तरीके से उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू किया और उन्होंने इस प्राणी को ढूनने का प्रयास किया इस अधूरे प्रोजेक्ट को वो अपने हाथों में लेकर पूरा करना चाहते थे कुछ काम किया गया उनके पास ग्यान था पर उनके पास काबिलियत नहीं थी उन्होंने काफी जानकारी जुटा ली थी मगर वो ऐसा कुछ करने के लिए जरूरी साधन नहीं जुटा पाए उन्होंने दो बार कमभीर प्रयास किये बस ये घोशिक करने के लिए कि उन्होंने प्रोजेक्ट पूरा कर लिया है और परफेक्ट प्राणी आ चुका है मगर ये कारगर नहीं पुआ एक और समाना अंतर रेखा भी खीची जा रही थी पिछले कुछ सहस्तरापदियों से जहां कुछ और योगी जो सुनीरा केज गौरव शाली मगर लगभग असंभव प्रोजेक्ट के बारे में जानते थे उन्होंने ऐसी ही शक्ती पर काम शुरू कर दिया ताकि ऐसी एक संभावना को तयार किया जाए मगर उसी चीज के लिए उनकी समझ बिलकुल अलग थी एक ऐसा परफेक्ट प्राणी बनाना जो इनसान न हो इनसानी रूप में न हो क्योंकि क्योंकि इसे एक इनसान में डालना एक ऐसी संभावना को इनसानी सिस्टम में सभीक्षमताएं हैं और फिर भी इसमें उसे थामने के लिए सीमा की जरूरी समग्रता नहीं है ऐसे कई पुराने अनुभव हैं जिसमें कई जगहों पर ध्यानलिंग बनाना या बनाने की कोशिश की गई है न जाने कितने प्रोजेक्ट शुरू हुए इन पिछले 2000-3000 सालों में और उन्हें अधूरा ही छोड़ दिया गया किसने किसी समस्या की वज़े से भोजपुर में एक ध्यानलिंग बनाने की कोशिश की गई थी लगभख एक 1000 साल पहले 1000 साल से थोड़ा और ज्यादा एक स्थानी राजा ने इसमें सहयोग किया था तो इसमें खूब पैसा लगाया गया और उन्होंने एक भव्य मंदिर बनाया जो अधूरा है और बाकी योज़ना उन्होंने पत्थर पर बना दी आप जानते क्योंकि उस समय ड्रॉइंग बोड नहीं होते थे उन्होंने एक पत्थर को समतल के और पत्थर पर मंदिर की विस्तरित योज़ना बनाई जिसमें इसके निर्मान की सभी जानकारी थी उनके पास एक भव्य योजना थी एक सुन्दर व्यवस्था और सब कुछ था मगर कुछ चीजों के कारण वो आधे में ही रुख गया सिर्फ लिंग पर ही उन्होंने तीन साल से अधिक काम किया उस पर चौदा लोग काम कर रहे थे एक योगी थे जिन्होंने ये पूरी प्रक्रिया शुरू की थी और इन्होंने दो साल से ज्यादा काम करके ये चौदा लोग तैयार किये साथ पुरुष और साथ स्त्रियां जिन में जबरदस्त या असाधरन ख्रमता थी और उन्होंने ये काम शुरू किया उन्होंने इस लिंग को लगभग 95 प्रतिशत बना दिया था मगर उसी समय एक आक्रमन हुआ जो लोग हमला करने आए उन्होंने इन लोगों को कुछ ऐसी स्थितियों में पाया जो उन्हें बहुत अजीब लगा और उन्होंने हमला कर दिया उस हमले में योगी का बाया पैर कट गया शरीर में इस चोड के कारण वो आगे का काम नहीं कर पाए तो उन्होंने तय किया कि कुछ योगी खुद लिंग में समा जाएंगे और इस काम को पूरा कर देंगे तो उन्होंने एक दूसरे योगी को उर्जाओं को बंद करना सिखाया और वो सभी अपने शरीर छोड कर लिंग में समा गए पर जो दूसरे योगी थे जिन्हें ये काम करना था वो इस परिस्थिती से इतने भावुक हो गए कि वो उर्जाओं को बंद नहीं कर पाए क्योंकि वो उसे समय पर लॉक नहीं कर पाए तो लिंग में दरार आ गए आज भी आप देख सकते हैं लिंग में एक सीधी दरार है वो लगभग तीन से चार इंच खुल गया था अब उससे चूने से भर दिया गया है आर्के लॉजिकल विभाग में उसमें चूना भर दिया है पर उसमें दरार आ चुकी है ऐसी सनरचनाए बनाना कई योगियों की इच्छा रही है क्योंकि आत्म ग्यान के साधन बनाना सिर्फ उपदेशों की तरह या भ्यासों की तरह नहीं जिन्हें कोई कर सके बलकि जीवित साधन जिनके आसपास लोग समय बिता सके जीवित साधन जिनसे लोगों को उस प्रक्रिया की और ले जाया सके ये हमेशा से योगियों की सबसे बड़ी इच्छा रही है ऐसी इच्छा वाले एक योगी ने इस काम के लिए मुझे चुना उनके साथ मेरी शारीरिक करीबी सिर्फ चंद मिंटों की ही थी इन कुछ ख्षणों में ही इस शांदार चतुर व्यक्ती ने अपने प्रोजेक के लिए मुझे गुलाम बना लिया मैंने हर काम बस इसे साकार करने के लिए किया क्योंकि ये मेरे गुरू का सपना था ये उन्ही की दूरदर्शिता थी कि ध्यान लिंग स्थापित किया जाना चाहिए ये मेरे गुरू की इच्छा और उनकी क्रिपा है मेरे ख्याल से मुझे उस पागलपन के बारे में कुछ पताना चाहिए जहां से मैं आया हूँ आफ्टर तू लाइफटाइम्स अफ हार्ट ब्रेकिंग साधना बहुत तीवर वाकई दिल तोड़ देने वाली साधना इन दो जीवनकालों के लोग मुझे शिव योगी बुलाते थे और जब जरूरत थी जब मेरे गुरू प्रकट हुए और जब उन्हें लगा कि कि मुझे छूना ठीक नहीं होगा तो उन्होंने अपनी छडी से मुझे छूआ और वो सब जो जागरित होना जरूरी था वो जागरित हो गया मैं उस परम बिंदू पर था जिस पर कोई भी चीज हो सकती है तो उस प्राणी को शिव योगी कहा गया जो उस मिशन को पूरा करने की कोशिश कर रहे थे जो उन्हें सौपा गया था सफल नहीं हुए वो फिर वापस आए सद्गुरू श्री ब्रह्मा के रूप मे कड़ी महनब की लगभग सफल हो गए थे मगर वो समाज में अच्छी छवी नहीं बना सके क्योंकि वो जो थे उसकी तीवरता सामाजिक हालात में समझी नहीं जा सकती थी तो वो उससे पूरा नहीं कर पाए उन्होंने कुछ लोगों को तयार किया और फिर पहाड पर चले गए वो खुद को जांच रहे थे कि वो सफल क्यों हुए उनके पास सब कुछ था ऐसा क्यों हुआ कि सफलता नहीं मिली वो जानते थे कि ऐसा नहीं है कि उनमें क्षमता की कमी है बात बस इतनी है कि वो बस समाज का समर्थन नहीं जुटा पाए जिसकी जरूरत थी तो वो आखरी बार पहाड पर गए उपर जाने से पहले उन्होंने घोशना की यहां तलहटी पर उनके कुछ शिश्वाई कठा हुए सबने पूछा आप क्या करें वो बोले इवन तिर्पी वरवन मतलब ये फिर लौट कराएगा और वो आखरी बार पहाड पर गए और उन्होंने एक दुर्लप चीज़ की उन्होंने एक ही समय पर अपने सातों चक्रों से अपना शरीर छोड़ दिया यानि वो बस खुद को जांच रहे थे वो जानते थे कि ऐसा नहीं है मगर फिर भी कुछ असफल हो तो सबसे पहले आपको अपने दोश चांचने चाहिए तो वो देख रहे थे कि क्या मैं सक्षम नहीं हूँ या उतना सक्षम नहीं हूँ तो उन्होंने अपने सातों चक्रों से अपना शरीर छोड़ दिया ये असाधारन उर्जा बिलकुल अलग उर्जा जो कहीं और नहीं है आप सात्वी पहाड़ी पर महसूस कर सकते हैं ये कहीं भी मौजूद किसी भी चीज से बहुत ही अलग है ये बिलकुल अलग है तो ऐसा करके वो जान गए हैं कि समस्या क्या है आपने परिस्थितियों को ठीक से नहीं संभाला इस बार जब हम आए तो हमने सारी योजना उस बिंदू तक बनाई जहां हमने तै कि कुछ लोग जिनके मुझे जरूरत होगी वो कहां किस कोक से जन्म लेंगे और कैसे सब कुछ तै किया गया और सब कुछ वैसा ही हुआ प्रान प्रतिष्टा के लिए जिन लोगों की जरूरत थी मैंने उन्हें सही जगा पर रखा ताकि सही समय पर सब कुछ साथ में आ जाए इसके बाबजूद इस जीवन में इसे पूरा करने के लिए लोगों को साथ लाने, उन्हें उनका अतीत याद दिलाने उन्हें तयार करने में 18 साल की तयारी लगी यह आपके लिए परी कथा जैसा है मगर यह ऐसी चीज है जो हमारे लिए एक जीवित सचाई है तो प्रान प्रतिष्ठा की प्रक्रिया में साढ़े तीन साल लगी जो बहुत तीवर प्रक्रिया थी जिन लोगोंने इन चीजों को होते देखा उनका जीवन पहले से बिलकुल बदल गया है ऐसी चीजें जिनकी उन्होंने कभी सपनों में भी कलपना नहीं की थी उन्होंने देखी उन्हें अब भी विश्वास नहीं होता कि उनकी मौझूदगी में वाकई ऐसा हुआ योगी सुनीरा उन्होंने जीवन भरिस पर काम किया और उनके जीवन के अंत में जब ये परफेक्ट प्राणी बनाने का उनका सपना अधूरा रह गया तब योगी सुनीरा ने एक भविश्यवानी की आज से बहुत लंबे समय बाद बहुत ज्यादा लंबे समय के बाद मेरे द्वारा शोरू किया गया ये काम पूरा होगा और गूंजेगा यहाँ नहीं बलकि दक्षिन के हरे भरे परवतों में हमारे परवत हरे भरे हैं और हम दक्षिन में हैं तो जो भी सुनीरा की भविश्यवानी थी वो सच हो गई है पर उस रूप में नहीं जैसा उन्होंने सोचा था ध्यान लिंग एक जीविद गुरू की तरह है एक आध्यात्मिक साधक के जीवन में गुरू की भूमिका सिर्फ शिक्षा या मार्क दर्शन देना नहीं है सबसे बुनियादी चीज जिसकी वज़े से एक आध्यात्मिक साधक गुरू की तलाश करता है वो ये है कि एक गुरू उसकी उर्जा को एक अलग आयाम में जागरत कर सकता है एक आध्यात्मिक साधक के जीवन में गुरू की भूमिका का ये पहलू ध्यान लिंग ने बहुत अच्छी तरह पूरा किया है एक बार ध्यान लिंग के घेरे में आने के बाद कोई व्यक्ति अपने अंदर मुक्ति का अध्यात्मिक बीज बोय जाने से नहीं बच सकता करते में आने से नहीं आने इंदर मुक्ति इंदर मुक्ति का अधियान लिंग के बीजार के जैए्यात्मिक झाल झाल